नमबर वन चानल के नमबर वन सो शाजिश में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला आज बात सबसे पहले इसराइल की रिपोर्ट है कि इसराइल ने युद की कई बातों को छुपाया है दुनिया से दावा किया जा रहा है कि हमाज से लड़ते हुए इसराइल के इतने ज्यादा सैनिक मर गए है कि सही आखड़े तक नहीं जारी किये जा रहे है रिपोर्ट तो ऐसी भी है कि इसराइल ने जितने सैनिकों के मरने की बात मानी है उससे दस गुना ज्यादा फौजीयों की मौत वहां हुई हत्यारों के मामले में इसराइल को दुनिया का एक बहुत ताकतवर मुल्क माना जाता है इसराइल का एरो एर डिफेंस इतना ताकतवर है कि इसराइल दावा करता है कि अगर 2000 किलोमेटर दूर से भी कोई मिसाइल इसराइल की तरफ लाँच होती है तो मिसाइल लाँच होते ही इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम एक्टिव हो जाता है जब तक इस्राइल अपनी एरफोर्स के माध्यम से घाजा पटी पर बंबाडिंग करता रहा तब तक इस्राइल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या कांक डाल लगबग इस्थिर रहा लेकिन जैसे इस्राइल ने अपना क्राउंड ओपरेशन शुरू किया इस्राइल के सैनिकों के मौतों की संख्या लगातार बढ़ती गई लेकिन अब जो समचार फिलिस्तीन के अकबार चाप रही है उससे ऐसा लग रहा है कि इस्राइल की सेना और इस्राइल की सेरकार इस्राइल के सैनिकों की मौत के आंखुनों को छोपा रही है फिलिस्तीन क्रोनिकल नाम के एक अखबार ने इसरेल के मिलिटरी सिमेट्री यानि इसरेल के सैनिक अबरिस्तान यानि वो जगह जहां पर इसरेल के सैनिकों को दफन किया जाता है उस जगह के डिरेक्टर डेविड वार्नर बरूज का एक इंटरव्यू छपा है इस इंटरव्यू में इसरेल की मिलिटरी सिमेट्री के डिरेक्टर डेविड वार्नर ने कहा है कि इसरेल के अंदर हर घंटे एक इसरेली सैनिक का शब कबरिस्तान में दफन होने के लिए आ रहा है इस इंटर्वियो को फिलिस्तीन के अरब देशों के अकबारों ने हाथों हाथ लिया और ये दावा किया कि इजरेल के सैनिकों की मौत का आखड़ा आधिकारिक आखड़े से कहीं ज्यादा है जेरुसलम के पश्चिमी इलाके में माउंट हरजल कब्रिस्तान है और यहाँ पर इजरेल की सेना में काम करने वाले सैनिकों को दफनाया जाता है मिडल एस्ट मॉनिटर नाम की एक और न्यूज वेबसाइट में इस कब्रिस्तान के डिरेक्टर डेविट ओरेन का बयान छपा है पिछले 48 गंटे में 50 इसरेली सैनिकों को दफनाया गया है यह चौका देने वाली बात है क्योंकि इसरेल ने दावा किया है कि 7 अक्तूबर से अब तक इसरेल के करीब 400 सैनिक मारे गए हैं इनमें से करीब 80 सैनिक घाजा के ग्राउंड ओपरेशन में मारे गए हैं करीब 10 सैनिक लेबनन के बॉर्डर पर हेजबुला से लड़ते हुए मारे गए हैं और 300 से जादा सैनिक 7 अक्तूबर और उसके बाद एक हफ़ते तक इसरेल के अंदर हमास के आतंकवादियों से सीधे लड़ते हुए मारे गए हैं लेकिन फिलस्तीन के अक्भारों का दावा है कि ग्राउंड ओपरेशन में इसरेल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या आधिकारिक आँखनों से कहीं ज्यादा है अगर इस्रेयल के मिलिटरी सिमिट्री यानि सैनिक अबरिस्तान के डिरेक्टर डेविड वारेन के आँकणों को सही माने और इस हिसाब से अनुमान लगाएं कि हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इस्रेयल के ग्राउंड ओपरिशन को लगभग 30 दिन हो चुके हैं एक दिन में 24 घंटे होते हैं यानि 30 दिन में 720 घंटे होते हैं अगर इस्रेयल के सैनिक अबरिस्तान के डिरेक्टर के मुताबिक हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इसका मतलब ये है कि अब तक ground operation से 30 दिनों में 720 सैनिकों की मौत हो चुकी है ये सिर्फ एक अनुमान है इसकी पुष्टी नहीं की जा सकती है इतना ही नहीं हेजबुल्ला ये दावा करता है कि लेबनान के बॉर्डर पर जो जंग चल रही है उसमें हेजबुल्ला के 80 लड़ा के मारे गए है जबकि इसरेल के करीब 10 सैनिक मारे गए है जबकि हेजबुल्ला को सपोर्ट करने वाले देश इरान के सरवुच नेता खामनेई भी ये बयान जारी कर चुके है इसरेल के ज्यादा सैनिक मारे गए है लेकिन इस्रेयल आंकडों को छुपा रहा है अब ऐसे में सवाल ये उड़ता है कि क्या वाकई में इस्रेयल की सेना अपने मारे गए सैनिकों के आंकडों को छुपा रही है इस्रेयल की सेना प्रोपेगेंडा वार में हमेशा सबसे आगे रहती है और आज भी इस्रेयल और हमास के युद में अगर देखा जाये तो हमास के पक्ष में बात करने वाले गाजा पट्टी के फिलिस्तीनी पत्रकारों के हालत बहुत ज्यादा खराब है। इस्रेयल की सेना अपनी पकड को मजबूत कर रही है। दस गुना आदमी ज्यादा मारता है। और अब तक के आखडों पर गौर करें तो घासा के अंदर 15,000 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं। और करीब 7,000 लोग मलबे में दफन हैं। इन में से मारे गए बच्चों की संख्यातों करीब 7,000 हो चुकी है। यानि घाजा में एक बहुत बड़ा नरसंखार हो रहा है। लेकिन उसके बाद भी अमेरिका के नैशनल सेक्योटी काउंसिल के प्रवक्ता जॉन किर्वी ने पत्रकारों के सामने एक प्रेस कॉनफरेंस में ये कहा है। कि घाजा पट्टी में कोई नरसंखार नहीं हो रहा है। ये पूरा बयान आपको सुनाएंगे और इसके आगे आपको ये भी बताएंगे कि कैसे जॉर्डन भी घाजा पट्टी के जखनों पर नमक छिड़क रहा है। लेकिन सबसे पहले अमेरिका के उस पाखंड के बारे में बताना जरूरी है जो बिलकुल साफ नजर आ रहा है। हमास wants, make no mistake about it, is genocide, they want to wipe Israel off the map, they've said so, publicly, more than one occasion, in fact just recently, and they've said that they're not going to stop, what happened on the 7th of October is going to happen again and again and again, and what happened on the 7th of October, murder, slaughter of innocent people in their homes or at a music festival, that's genocidal intention. मलेशिया के प्रधान मंत्री अन्वर इब्राहिम ने कहा है, कि योकरेन की घटनाओं को नरसंहार मानना और घाजा पट्टी की मौतों को नजर अंदास करना वैश्विक पाखंड है। दूसरी तरफ अगर देखा जाया तो अब तक घाजा पट्टी के अंदर 30,000 से जादा लोग घाल है। और घाजा पट्टी के अस्पतालों की हालत क्या है? ये पूरी दुनिया को नजर आ रही है। जॉर्डन ने घाजा पट्टी के गाल लोगों के लिए एजिप्ट के अंदर एक फील्ड हॉस्पिटल बनाया है। किंग अबदुल्ला के बेटे खुद इस अस्पताल की निगरानी करने के लिए गया। लेकिन आपको जान कर हरानी होगी कि इस फील्ड हॉस्पिटल में मात्र 40 बेड है। जबकि घाजा के अंदर 30,000 से ज्यादा लोग गायल है। और इन हालातों में एक फील्ड हॉस्पिटल में मात्र 40 बेड का इंतजाम लोगों के साथ एक क्रूर मजाक है। जबकि एम्या अव्याथ एक जान करके जहां पक्ता झाल झाला है। वो आखनी हो गये हैं पर जूते हैं ए Sana सब तेम गया है किलो कै मैंने आटहुँ है हुआ है Department इस्राइल अपनी टेक्निकल सुपेरियरिटी की वज़े से अजे है पिछले हफ्ते इस्राइल ने हमास की ताकत को इस कदर निस्तो नाबूत किया था कि पिछले हफ्ते 72 घंटे में इस्राइल की राजधानी तेल अवीब पर एक भी मिसाइल अटेक नहीं हुआ था और जब सोमवार को तेल अवीब पर एक मिसाइल अटेक हुआ तो जहां से मिसाइल अटेक हुआ उस रॉकेट लॉंचर को भी गाज़ा के अंदर जाकर इस्राइल ने दबा कर दिया ये इस्राइल की ताकत है हमास की प्रबक्ता अबू उबैदा की माने तो हमास के लड़ाकों ने इस्राइल के 350 से ज्यादा बक्तरबंद गाड़िया और टैंकों को उड़ा दिये है हमास का दावा तो ये है कि इस्राइल के 150 मरकाबा टैंक उड़ा दिये गए हमास तस्वीरे भी जारी कर चुका है लेकिन फिर भी हमास की पकड़ घाजा से इसलिए धीली पड़ चुकी है क्योंकि हमास के बड़े-बड़े हेड़कोंटर पर इस्राइल ने टैंक चड़ा दिये है इस्राइल ही नहीं अलशिफा अस्पताल में काम कर चुके डॉक्टर भी ये मानते हैं कि अलशिफा में हमास का हेड़कोंटर हो सकता है टाइमस अफ इस्राइल अकबार ने ये दावा किया है कि फ्रांस 24 नाम के एक न्यूस चैनल पर एक ब्रिटन के डॉक्टर ने इंटर्व्यू दिया है इस डॉक्टर ने तीन साल तक अलशिफा अस्पताल के अंदर काम किया था घाजा के अलशिफा अस्पताल में काम करने वाले इस ब्रिटिश डॉक्टर का दावा है कि अलशिफा अस्पताल में कई ऐसी जगहیں थी जहां पर उसे जाने के लिए मना किया गया था ये कहा क्या था अगर वो वहां प्रतिबंधित क्षित्र में जाएगा तो उसे गोली लग सकती है टाइमस ओफ एजरेल ने दावा किया है कि अलशिफा अस्पताल के अंदर हमास का हेटवाटर होने का दावा करने वाले बृटिश डॉक्टर ने अपना नाम नहीं बताया है क्योंकि उसे डर है कि ऐसा करने पर गाजा के अंदर मौझूद उसके सहयोगियों को हमास मार सकता है। अल-शिफा अस्पताल में काम करने वाले इस ब्रिटिश डॉक्टर ने आगे कहा कि सावधान किये जाने की वज़ा से मैं गाजा के अल-शिफा अस्पताल के प्रतिबंधित चत्रों से दूर रहा। लेकिन मैंने कुछ संदिक से नजर आने वाले ऐसे लोगों को अस्पताल में हर समय अंदर और बाहर जाते देखा था। जो चिकित सा कर्मी नहीं थे। ये लोग अस्पताल के बेस्मेंट के अंदर जाते थे। The first time our forces entered the Shifa complex, they went in with a bomb sniffing dog and they discovered a truck full of ammunition. After revealing the shaft by the D9, they saw circular opening and they couldn't see all the way down at the time but further investigations and tools lowered down it revealed that this is a 10 meter deep shaft that leads to a corridor. At the end of that corridor there is a blast proof door with a shooting hole at the top of it and our forces after making sure that all defense mechanism are dismantled have opened that door that leads to another door that goes deeper into the complex. The understanding that this tunnel goes under the hospital. Israel Defense Force has made a clear view of British doctor's interview, but once again said that in this interview it was clear that the Shifa hospital was used to be in the headquarter of Hamas.